हेलो फ्रेंट्स माइने में जाम सेंग और आप देख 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 स्क्यू चैनल फ्रेंट्स आज बहुत ही इंपोर्टेट टॉपिक पे हम लोग बात करेंगे जिसका नाम है टूल लाइफ देखे टूल लाइफ हमें किसी भी टूल का लाइफ रिसाइड करना होता है हम कोई पे टूल चलाते हैं जो cnco या bnco या hnco जितने भी कटिंग टूल है हर तूल का अपना लाइफ है तो लाइफ किस तरीके से डिसाइड किया जाता है ठीक है मैं आपको बता दूं कि एक मेरे पास पांच का एचेचेच का ड्रेल है तो हम उसकी लाइफ कितने डालेंगे ए आपको आज कुरावी स्टार्ट से बहुत कुछ बताने वाला हूं तो आप वीडियो में लास्ट टक बने रहे हैं करेंगे टूल लाइफ है टूल लाइफ सबको पता है क्या होता है नहीं पता है चलिए मैं आपको बताता हूं अनस्ते दोस्तों आज आप जानेंगे टूल एक विज्ञानिक थे उनका नाम था टेलर्स टेलर्स टू लाइफ एक्वेशन इन्हों एक एक्वेशन बनाया जिसपे हम आज स्टोल लाइफ को निकलते हैं थेख और आखिर में हम तूल लाइफ के गढ़ना भी देखेंगे कि तूल लाइफ को कैसे निकला जाता है वी ठीक जामपल ठीक आपको किसी भी कटिंग टूल का एक बहुत ही महत्वपूर पैड़ामीटर है क्योंकि टूल लाइफ के नहीं जानते हैं कि इस क्टिंग टूल का उपयोग तक क्या जा सकता है रैट्ट सई ही बात है कि हम जब तक टूल नहीं डालेंगे तब तक इससका पता ही यह चलेगा कि इसका लॉइफ कब खतम होगा जैसे हम कोई से टूल है उसका लाइफ अगर मसीन में डाल देते हैं तो हमें पता रहता है कि हमने 10,000 पार्ट बनाएं 12,000 खराब हो जाएगा तो यह दू गंता बाद इस टूल को चेंज करना होगा ठीक है यह introduction है थोड़ा थोड़ा चोड़ा सब्सक्राइब की गरना टेलर्स टूल लाइफ एक्वेशन द्वारा की जाती है इसके बाद में हम आगे 20 आल से जानेंगे तो बिना समय गवाएं चलिए शुरू करते हैं ट्रमकाव ओफ डीवयन त्वाइफ है हम चलिए तूलiked कैसे कैसे डिपाइब करते हैं तूल लैफ जенरली चार तरहीं से डिपाइफ करता है एक होता है एक्शूलल करते हैं क्यिने इस टूल कितना मिनिक तक कर सकता है ह howोता है部分 of material काट शकता है यह टूल तीसरा होता है, तीसरा है number of part produce, नानि कितना part यह produce कर सकता है, बना सकता है, यह होता length of part produce, नानि कितना length तक यह tool कार सकता है 10 meter, 20 meter, 30 meter, तो इस तरीके से, चार तरीके से हम tool की line को define करते है, तो चलिए आगे बढ़ते है, एक आपको मैं figure दिखाता हूं, इसमें यह कह रहा है कि जैसे जैसे हम टूल कटिंग उसको जैसे जैसे बढ़ाते हैं वैसे वैसे हमारा टूल लाइफ कम होता है जैसे आप एक नमबर देखिए एक नमबर वीसी हमारा कम है तो टूल लाइफ ज़्यादा आ रहा है दो नमबर थोड़ा सा वीसी बढ़ा है कटिंग एस्वीट तो हमारा जो टूल लाइफ कम हो गया तो जैसे जैसे हमारे वीसी बढ़ाएगा जैसे जैसे टूल के हिटिंग ह होगी वैसे वैसे हमारा टूल लाइफ कम होता जाएगा ठीक है तो यह गर्लप है जिससे आप समझ सकते हैं आगे चलते हैं देखे हमारा जो एफेक्ट होता है टूल लाइफ का वो किस किस कंडिशन में पड़ता है एक तो होता है कटिंग यदेफ में ताफ आचे तो एक हणा का धूल लाइफ के स्बड़ा जैसा है जैसे म हमान लीजिए कटिंग टंप्रेच्चील ज्यादा होगा पुल्एंट अगम पड़ते हैं तो इसमें हमारा जो टुल के लाइफ है वह कम होगी, फिड एंड डेफ्ट अपकट, हम फिड बढ़ाते हैं, उस पे भी टूल लाइफ कम होता है, डेफ्ट अपकट, मतलब जो दस डेफ्ट अपकट ना होता है, पांचे में कार देते हैं जैसे एक एम्म दो एम्म डाल देते हैं उसके भी टूल लाइब का एफेक्ट परता है टूल जो मेट्री की उपर भी करता है कि कुछ ग्रेड का है क्या है ना है उसका बाद होता है टूल material material को पर भी tool का material है उसके उपर भी depend करता है जो कि एचेचे से करवाईट है PCD यह से यह होता है फिर वर्कपीस material वर्कपीस का भी material फिर हमारा tool life count होता है nature of cutting किस type का आप cutting करते हो मान लो कि side milling है dip drilling है या face milling है तो उस पर भी depend करता है कि nature क्या है आपकी cutting करने का use of cutting fruits अब कितने देखें जैसे tool में जितने fruits होते हैं उतने life होती है तो tool में जो भी fruits होते हैं उसके उपर depend होता है ठीक है तो और आगे बलते हैं operator as killed operator पर भी tool life का असर परता है ठीक होती है कुछ हमारे points है जो के effect डालते है tool life ओके तो चली आगे बढ़ते हैं देखिए टेलर्स का tool life टेलर्स ने जो फर्मूला दिया था वह हमारा फर्मूला होता है tool life निकालने का वह होता है इसमें देखिए क्या होता है cutting speed होता है जो के meter per minute होता है ठीक है इसका मातरत है और tool life होता है minute में ठीक है अब एन होता exponent ठीक है यह था depends यह था defense on tool material मतलब जो tool का material होता है उस पर यह depend करता है c हमारे constant होता defend on tool material and work fish material and cutting work condition जो c होता है यह हमारे यह सारे चीजों पर depend करता है और इसमें एक आपको चार्ट दिया गया जो की एन है यह depend on tool materials इसमें हम एन का अलग-अलग tool के coding अलग-अलग value हम रखते हैं ठीक है तो इसमें जो हमारा एन है है एक एक है हाई-टेंडर एस्टेल टूल के लिए 0.08 से 0.2 तक चलता है यह कास्ट अलोई कास्ट अलोई का विए टूल बनते हैं इसमें 0.12 से 0.15 तक चलता है यह करवाइट टूल होते हैं जो इसमें 0.2 से 0.04 तक चलता है और यह कोटेट करवाइट टूल होता है उसमें कोटिंग हो जाती है तो उसका चलता है 0.4 से लेके 0.58 तब ओके और यह होता है स्रेमिक टूल इसमें 0.5 से 0.7 तक चलता है और हमारा दायमंड PCD या CVN इंसेट होती है उसका उता 0.7 तो 0.9 यह चार्ट है जो आपको याद करने होती है इसमें अगर N दे दिया है तो ठीक है अगर N आपको नहीं देता है आपको कॉंदी भीसी मिलती है cutting speed और तो आपको यहीं से आपको लगानी पड़ेगी और उसमें TV अगर मिल जाए तो इसमें होता है क्या है कि आपको VC दे दी जाती है और टाइम बता दी जाती है तो उसमें हमें अगर VC कम करके अगर टाइम निकालने अगर आपसे कोई भी टूल लाइफ पूछे तो आप अभी चली आगर डिसकर्स करेंगे विसको पर नुमेरिकल हैं आपको बताऊंगा ठीक एक मोडिफाई भरजन है जो की यह मोडिफाई किया गया इस फर्मूले से भी हम टूल लाइफ निकालते हैं जो की यह भी और टी का पावर एन इसमें F और D इंक्लूड हो गया जो की फील्ड रेट है और यह हमारा देब्ट आप पट है ठीक तो यह दो चीज़ इंक्लूड करके विए हम टूल लाइफ निकालते हैं ठीक आगे चलते हैं एक नुमेरिकल देखते हैं इसमें हम देखें एक मसीनी एक पाट से जो कास्ट आरन का है जो साथ मिनट में हाई साथ मिनट में किया था और इसका लाइफ हाई थी अगर 100 के VC से चलेगा इसके light कितनी बढ़ जाए दी तो चलिए इसमें जो n का माने 0.09 दे दिया गया तो हमें given दिया है 60 minute और time है और VC है 120 mm per minute और n का power दे दिया हमें time निकालना है ठीक है मनें इसके VC कित पड़ी तो हमने solution किया है या इसका solution है देखिए यह जो हमारा टेलर्स का नियम था वो हम यहाँ पर दिखे हैं उनका जो फर्मूला था V equal to T power and equal to C ठीक है हमने का किया कि दोनों तरफ इसको V1 T1 मान लिए इसको V2 T2 मान लिए equal to C ठीक है तो इसमें कोई दिक्कत आने का नहीं आप लोग पढ़े होंगे माना कि यह ठीक है तो हमारा जो भीवन है भीवन है यहां 120 है ठीक है जो 20 है और TV दे रखा इसको लगा दे C कर दी इसको जब हमने प्रक्लेशन किया तो हमारा इतना आ गया ठीक है सी कमान इतना आ गया तो अब हमें क्या करना है T2 निकालना था हमने टाइम निकालनी अब इसी फर्मूला में हमें यह तो 100 दे दिया है यहां पे इसी ओके और यहां पे हमें T2 निकालना है अब सी कमान हमें यहां से मिल गया तो हम इसको जो सॉल्व करेंगे तो जब यह जो पावर है इधर आएगा तो अपन में आ जाएगा होनो अपन 0.9 और इसको इसको निचे यह भी इधर जाएगा डाउन में चला जाएगा डिवा किजिए तो पावर 11.11 हो जाएगा तो ती का जो मान आएगा इतना मिनट बढ़ जाएगा अगर हम वीची कम करेंगे तो जैसी बात है कि हमारा जो लाइफ है वो बढ़ेगा तो हमारा कितना बहुत ज़्यादा फरक पड़ रहा है अगर वीची जितने कम चलाएगे उतने ह हमारा तूर लाइक बड़ेगा तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा आप लोग निकालिये और यह होगा इसके बाद नेक्स्ट वीडियो इसको उपर बनाऊंगा ठीक है और आपको समझाने के मैंने पुरा कोशिस किया अगर कुछ भी ना समझ माय तो आप क मिल दे नेक्स्ट वीडियो में अब तक के लिए जाएंद।